mulayam singh yadav अब इस दुनिया में नहीं रहे। वह एक लंबी राजनीतिक और सामाजिक विरासत छोड़कर अंतिम यात्रा पर निकल पड़े हैं। नेताजी यानी मुलायम सिंह यादव की पहलवानी और राजनीति के किस्से जितने रोचक हैं, उतनी ही उनकी दोस्ती की कहानियां भी मज़ेदार रही हैं। यारों के यार कहलाने वाले नेताजी के दोस्त सिर्फ अपनी पार्टी में ही नहीं रहे, बल्कि उनकी दोस्ती दलगत राजनीति से ऊपर रही। मुलायम सिंह यादव के राजनीतिक दोस्तों की बात की जाए तो शिवपाल यादव हमारे दिमाग में सबसे पहले आते हैं, क्योंकि वो सिर्फ मुलायम सिंह के भाई नहीं रहे, बल्कि बचपन से ही उनके दोस्त भी रहे। ये दोस्ती ऐसी थी जो पार्टी टूटने के बाद भी नहीं टूटी। यहाँ तक कि अखिलेश भी इस दोस्ती के बीच में कभी नहीं आए। याद कीजिए, जब समाजवादी पार्टी टूट रही थी और अखिलेश यादव के साथ शिवपाल यादव का झगड़ा सरेआम हो रहा था, तब भी भले ही नेताजी की पार्टी अखिलेश के हिस्से आई, लेकिन हर कदम मुलायम सिंह यादव शिवपाल यादव के साथ रहे। वो समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष थे, लेकिन शिवपाल यादव के लिए प्रचार भी करते थे। सिर्फ अपनी पार्टी में ही नहीं, मुलायम सिंह की दोस्ती विपक्षी पार्टी के नेताओं से भी खूब फली। विपक्षी पार्टियों में उनके कुछ बढ़िया दोस्तों में राजनाथ सिंह भी एक थे। केंद्र में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं और शुरू से ही भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा रहे हैं। इस नाते उनका राजनीतिक विरोध मुलायम सिंह ने हमेशा किया, लेकिन कभी ये विरोध दोस्ती पर असर नहीं डाल पाया। जब मुलायम सिंह यादव गुरुग्राम के मेदांता में भर्ती थे तो विपक्षी नेताओं में सबसे पहले राजनाथ सिंह ही उनका हाल जानने पहुंचे थे। ये नेताजी ने अपने निजी जीवन में कमाया था। मुलायम सिंह यादव के एक और राजनीतिक धुर विरोधी कल्याण सिंह हमें याद आते हैं। दोनों के राजनीतिक सफ़र की शुरुआत करीब एक साथ हुई। बात साल उन्नीस सौ सड़सठ की है, जब यूपी में दो युवा चेहरों का राजनीति में उदय होता है। इनमें से एक थे मुलायम सिंह, जिनका होम टाउन मैनपुरी था, और दूसरे थे कल्याण सिंह, जो पड़ोसी जिले एटा से थे। उन्नीस सौ सतहत्तर में जब यूपी में जनता पार्टी की सरकार बनी तो मुलायम सिंह को पशुपालन मंत्री बनाया गया और कल्याण सिंह को स्वास्थ्य मंत्रालय सौंपा गया। ये वो दौर था जब कल्याण सिंह और मुलायम सिंह यादव की दोस्ती परवान चढ़ी। लेकिन उन्नीस सौ बानवे में जब कल्याण सिंह से कुर्सी छीनी तो मुलायम सिंह यादव और कल्याण सिंह को राजनीतिक धुर विरोधी माना जाने लगा, लेकिन पर्दे के पीछे उनकी दोस्ती कायम रही। इसके अलावा अमर सिंह मुलायम सिंह की दोस्ती के किस्से किसी से छिपे नहीं हैं। दो हज़ार तीन में जब तीसरी बार मुलायम सिंह यादव मुख्यमंत्री बने, तब तक अमर सिंह से उनकी गहरी दोस्ती हो गई थी। ये दोस्ती ऐसी बढ़ी कि मुलायम सिंह ने अमर सिंह को राज्यसभा का टिकट दे दिया और पार्टी का महासचिव बना दिया। ये बात उनके दूसरे दोस्त और समाजवादी पार्टी में उस वक्त बड़ा कद रखने वाले बेनी प्रसाद वर्मा को बड़ी नागवार गुजरी और उन्होंने समाजवादी पार्टी से दूरी बना ली। लेकिन मुलायम सिंह और अमर सिंह की दोस्ती परवान चढ़ती रही। जब बाद में समाजवादी पार्टी से अमर सिंह को निकाल दिया गया, फिर भी अंत तक अमर सिंह कहते थे वो समाजवादी नहीं बल्कि मुलायमवादी हैं।
जिन बेनी प्रसाद वर्मा का पहले जिक्र आया, वो मुलायम सिंह यादव के राजनीति में बड़े करीबी रहे। बीबीसी को दिए एक इंटरव्यू में एक बार बेनी प्रसाद वर्मा ने कहा था कि मैं मुलायम सिंह को बहुत पसंद करता था। एक बार राम नरेश यादव के हटाए जाने के बाद मैंने चरण सिंह से मुलायम सिंह यादव को मुख्यमंत्री बनाए जाने की सिफारिश की थी, लेकिन चरण सिंह मेरी सलाह पर हंसते हुए बोले थे, इतने छोटे कद के शख्स को कौन अपना नेता मानेगा। तब मैंने उनसे कहा था, नेपोलियन और लाल बहादुर शास्त्री भी तो छोटे कद के ही थे, जब वो नेता बन सकते हैं तो मुलायम क्यों नहीं। हालांकि वो बीच में मुलायम सिंह यादव से अलग हो गए थे। जब काफ़ी वक्त बाद बेनी बाबू की समाजवादी पार्टी में वापसी हुई, तब मुलायम सिंह यादव ने कहा था, पुरानी किताब, पुरानी शराब और पुराने दोस्त कभी भुलाए नहीं जा सकते। राजनीतिक दोस्तियों में अगर आजम खान की बात मुलायम सिंह यादव के साथ ना की जाए तो बात अधूरी ही रह जाएगी। ये ऐसी राजनीतिक जोड़ी रही जो राजनीति में हिट थी और संबंधों में फिट थी। हालांकि एक वक्त आया जब कल्याण सिंह से मुलायम सिंह ने हाथ मिलाया तो आजम ने पार्टी छोड़ दी थी, लेकिन कुछ वक्त बाद ही 2010 में उनकी पार्टी में वापसी हुई। मुलायम सिंह ने कल्याण सिंह से गठबंधन के लिए सार्वजनिक माफ़ी मांगी। वापसी के वक्त आजम खान ने मुनव्वर राणा का एक शेर पढ़ा था, कभी खुशी से खुशी की तरफ नहीं देखा, तुम्हारे बाद किसी की तरफ नहीं देखा, ये सोचकर कि तेरा इंतज़ार लाजिम है, तमाम उम्र घड़ी की तरफ नहीं देखा।